हेलो दोस्तों, welcome to building Jankari। दोस्तों आज इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे अपने घर में जब आप लोग दोस्तों plaster करता है, plaster हो जाने के बाद आपको भैया कितने दिन तक दोस्तों curing करना चाहिए, तभी जाके आपका जो plaster है काफ़ी हद तक दोस्तों स्ट्रॉन्ग लगेगा। और दोस्तों plaster में अगर आप लोग हथौड़ी भी चलाएंगे, हथौड़ा, फिर भी दोस्तों आपका plaster का बाल भी बांका दोस्तों बिल्कुल नहीं होगा। और इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस दिखाएंगे। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप लोग दोस्तों घर की मालिक है और इस वीडियो को भैया देखने के बाद आप कभी नहीं दोस्तों भूलेंगे और इस प्रोसेस को अप्लाई करने के बाद अपनी plaster में दोस्तों एक अच्छा स्ट्रॉन्ग देखने को भैया आपको मिल जाएगा। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर करके बता दूं, घर का जो दोस्तों जो plaster होता है ना दोस्तों, हमारा घर की पूरा स्ट्रॉन्ग लाने में plaster का दोस्तों काफ़ी योगदान होता है। यानी कि दोस्तों अगर हमारे घर में अगर plaster पूरे तरह से चिपक जाए तो भैया पूरे घर में एक बॉन्डिंग बना के रखता है दोस्तों। plaster और ब्रिक्स का बीच में एक अच्छा सा पकड़ बना के रखता है दोस्तों, तभी हमारा घर में स्ट्रॉन्ग होता है। अब सवाल है दोस्तों, plaster को दोस्तों स्ट्रॉन्ग करने में अगर आप लोग दोस्तों नंबर वन सीमेंट अप्लाई कर दे, सीमेंट का रेशियो कितना भी रख ले और plaster में भैया अगर आप लोग प्रॉपर तरीका से curing नहीं करेंगे तो आपका पूरा पैसा दोस्तों काफ़ी हद तक दोस्तों बर्बाद हो जाएगा। अब सवाल है दोस्तों, plaster हो जाने के बाद हमें भैया curing कितने दिन तक करना चाहिए? तो दोस्तों मैं आपको क्लियर करके बता दूं, जब भी दोस्तों आप लोग plaster करेंगे, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, जब भी आप लोग plaster करेंगे, plaster करने की एक दिन पहले दोस्तों जिस वाल में आप लोग plaster करने जा रहा है उस वाल को दोस्तों एक दिन पहले आपको अच्छे से भिगो देना होगा दोस्तों उस वाल को, या तो अंदर से या तो दोस्तों बाहर से। होता क्या है दोस्तों, अगर आप लोग बाहरी वाला हिस्से में plaster कर रहा है और सिर्फ बाहर में आप लोग curing करेंगे ब्रिक्स के ऊपर, वो जो पानी है ना, curing का पानी भैया आपकी वाल के अंदर तक नहीं पहुंचता है। इसलिए दोस्तों दो फेस में ही आपको अच्छे से भैया curing करना होगा, तभी जाके दोस्तों आपका plaster स्ट्रांग होगा। ये तो थी दोस्तों plaster करने की एक दिन बाद आपको इस तरह की curing करना होगा। और जिस दिन भैया आप लोग plaster करने जा रहा है उस दिन दोस्तों आपको अच्छा सा फिर से curing करना होगा, पूरे वाल में पानी टपकना चाहिए। इस तरह से भैया आपको अच्छे से curing करना होगा। और curing करने के बाद दोस्तों आपका जो वाल है पूरे वाल में दोस्तों आपको एक सीमेंट का घोल लगाना है, एक लेयर देना है दोस्तों। सीमेंट का घोल लगाने से आपका जो वाल है काफ़ी हद तक भैया वाटर प्रूफिंग हो जाता है। इसलिए दोस्तों सीमेंट का घोल लगा के आप लोग plaster को स्टार्ट करना है। और plaster हो जाने के बाद नेक्स्ट डे यानी कि दोस्तों अगले दिन सुबह आपको तराई करना है, दोपहर को आपको तराई करना है और दोस्तों शाम को भी आपको तराई करना है। यानी कि दोस्तों दिन में तीन बार आपको curing करना है, तराई करना है। और अगले दोस्तों सात से लेकर दस दिन तक दोस्तों आपको अच्छे से curing करना होगा। इतना curing करना होगा जो आपका plaster है उसका पूरा पेट दोस्तों भर जाए। क्योंकि दोस्तों अगर आपका plaster पूरे तरह से पानी को निगल लिया अपने अंदर तो जाहिर सी बात है दोस्तों आपका plaster स्ट्रॉन्ग भी होगा। होता है क्या है दोस्तों कि plaster में भैया अगर आप लोग सही से curing नहीं करेंगे तो plaster सूख जाने के बाद जब उसमें आप लोग पेंट करेंगे ना दोस्तों, तो उस पेंट को दोस्तों plaster अपने अंदर खींचता है दोस्तों। पेंट का जितना पानी है दोस्तों plaster अपने अंदर खींच लेगा और खींचने का कारण दोस्तों आपका जो पेंट है वो सूख जाएगा जल्दी और सूखने के कारण दोस्तों आपका जो पेंट है बिल्कुल भैया ख़राब हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोग चाहता है कि हमारा plaster भैया वाटर प्रूफिंग में होना चाहिए तो दोस्तों आप लोग plaster में डॉक्टर फिक्सिट का एल डब्ल्यू प्लस मिक्स करके दोस्तों आप लोग अपनी वॉल पर plaster कर सकता है। और इसका रेशियो कुछ इस तरह के होना चाहिए दोस्तों, वन लीटर डॉक्टर फिक्सिट से दोस्तों आपका दोस्तों पाँच बैग सीमेंट आराम से दोस्तों आप लोग plaster कर सकता है। तभी जाके दोस्तों आपका जो मतलब वॉल है, plaster है, काफ़ी हद तक भैया वाटर प्रूफिंग का काम भी कर जाएगा। और दोस्तों एक चीज़ का हमेशा ध्यान देना कि अगर आपका जो plaster है, plaster करने के बाद उसमें अगर प्रॉपर तरीका से curing नहीं होता है, अगर आप दोस्तों घर के मालिक है तो इस चीज़ का दोस्तों ध्यान देना, जो लेबर मिस्त्री आपके घर में काम कर रहा है, क्या वो लोग दिन में दो तीन बार तराई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हमने कई जगह में देखा है कि लेबर को भैया कह दिया कि आपने घर को तराई करना है और लेबर क्या करता है दोस्तों, जगह जगह में तराई करके छोड़ देता है और मालिक को भैया कहता है कि हमने एक अच्छा सा curing कर दिया है और मालिक यही सोचता है कि भैया इसमें तो curing हो चुका है, अब हमारा कोई टेंशन नहीं है। लेकिन दोस्तों इस चीज़ का नोटिस करना, ध्यान देना, आप खुद दोस्तों हो सके तो curing करना ताकि दोस्तों अच्छा सा आपको एक रिजल्ट मिल जाए। अब सवाल है दोस्तों plaster करने का कितना दिन बाद हमें पेंट करवाना चाहिए अपने वॉल में। तो दोस्तों मैं आपको क्लियर करके बता दूं, जिस दिन दोस्तों आपका plaster ख़त्म हो चुका है उस दिन से अगले सात से लेकर दस दिन तक आपको अच्छे से curing करना है। और curing हो जाने के बाद दोस्तों जब आपका वॉल प्रॉपर तरीका से सूख जाए, पूरे तरह से दोस्तों सफ़ेदी हो जाए, और सफ़ेदी दोस्तों तभी होता है जब उसमें कम से कम बीस से लेकर पच्चीस दिन तक आप लोग उस वॉल को छोड़ देंगे ऐसे, और बीस से पच्चीस दिन बाद ही दोस्तों आप लोग उसमें अगर पेंटिंग का प्रोसेस जो होता है दोस्तों अगर शुरू करेंगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। लेकिन दोस्तों कहीं लोग क्या करता है भैया कि आज plaster ख़त्म हो गया और अगले तीन दिन दोस्तों curing करके, थोड़ा बहुत curing करके पांचवा दिन दोस्तों उसमें पेंटिंग का प्रोसेस शुरू कर देता है, वाइट सीमेंट शुरू हो जाता है, वॉल पुट्टी और पेंट भी हो जाता है। लेकिन दोस्तों कुछ ही दिनों बाद उसका साइड इफेक्ट भैया हमें देखने को मिल जाता है और पेंट दोस्तों हमें काफ़ी हद तक दोस्तों ख़राब हो जाता है। तभी हमें एहसास होता है दोस्तों कि इस प्रोसेस को भैया हमें नहीं करना चाहिए था।